Hello friends, welcome to my channel. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये आप देख सकते हो आज मैंने आज बनाया है sabudana ki khichdi. यहाँ पे मैं सर्व कर रही हूँ, कितने दरदरा अच्छे से सेपरेट होके बना हुआ है, कहीं पे भी चिपका नहीं है। अगर आप इस तरह से आप sabudana khichdi बनाओगे तो आपका sabudana khichdi कभी नहीं चिपकेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं सर्व कर रही हूँ, बहुत ही आसानी से सर्व हो रहा है। कितने सेपरेट दाने हुए sabudana का और बहुत अच्छा दिख रहा है और बहुत ही टेस्टी भी बना हुआ है। तो इस नवरात्रि में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और इसी वे से बनाना, आपका sabudana khichdi बहुत अच्छा हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हो हर एक दाना बहुत ही अच्छे से पक चुका है, इवन पोटैटो भी बहुत अच्छे से पक गया है। चलिए देखते हैं अभी इसे कैसे बनाया जाता है। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने sabudana लिया हुआ है। इसे अच्छे से दो से तीन बार वॉश करके लेना है। अब मैं इसे अच्छे से वॉश करके ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो बार वॉश करके लिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे थोड़ा सा पानी रह जाता है, आप कितना भी निकालो। तो इसके ऊपर थोड़ा सा हल्के से पानी छिड़क देना है। तो इस तरह से दो से तीन बार पानी छिड़क देना है। याद रखिएगा कि आपको पानी एकदम sabudana में भर के भी नहीं भिगाना है या फिर ऐसे ही रखना है। तो इसे मैं तकरीबन दो घंटे तक sabudana को भिगा दिया है, वैसे ही उतने ही पानी में अच्छे से फूल जाता है। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में तेल लिया हुआ है, आप घी ऐड कर सकते हो। तो तेल गर्म होने के बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ पीनट, शेंगदाना ऐड कर रही हूँ। ये ये सब ऑप्शनल है, अगर किसी को पीनट्स नहीं पसंद है तो आप नहीं ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे इसे अच्छे से फ्राई करके लेना है। तो यहाँ पे मैं फ्राई करके ले रही हूँ। यहाँ पे अच्छे से फ्राई हो गया है। ये इतना फ्राई होने के बाद इसे हमें निकाल के सेपरेटली रख देना है। तो यहाँ पे मैंने पीनट्स को सेपरेट किया हुआ है। अब ये जो बचा हुआ ऑयल है उसमें मैं ऐड करूँगी जीरा। यहाँ पे मैंने कोई पोटैटो को पहले ही बॉईल करके नहीं रखा हुआ है। अब मैं ऐड करूँगी करी लीव्स। कड़ी पत्ता के बाद मैंने ऐड किया हुआ है जिंजर, छोटे पीसेस में कट किया हुआ है, और एक ग्रीन चिली ऐड किया हुआ है। अब इसे फ्राई करके लेना है। इसके बाद यहाँ पे मैंने एक पोटैटो को पीसेस में कट करके लिया हुआ था, उसे ऐड कर रही हूँ। और फिर इसे इसी तरह से हाई फ्लेम में फ्राई करना है। पोटैटो पकना भी चाहिए और अच्छे से फ्राई भी होना चाहिए। पोटैटो का कलर चेंज हो जाएगा। अगर आप बॉइल्ड पोटैटो यूज़ कर रहे हो तो आपको इस तरह से फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही डायरेक्टली हल्के से फ्राई कर सकते हो।
बट मैं कच्चा पोटैटो ही डायरेक्टली ऐड कर रही हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे पोटैटो का कलर भी चेंज हो गया है। ये इस तरह से होना चाहिए, हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर। फिर इसके बाद यहाँ पे मैं ऐड करूँगी टोमेटो। एक मैंने यहाँ पे टोमेटो लिया हुआ था छोटा, उसे मैं ऐड कर दूँगी और फिर इसे इस तरह से फ्राई करके ले लूँगी। ये मैं फास्ट के लिए बना रही हूँ, इसके लिए मैं कोई ऑनियन वगैरह नहीं ऐड कर रही हूँ। अब ये फ्राई हो रहा है, चलिए देखते हैं sabudana हमारा कितना अच्छे से भीग गया है। यहाँ पे मैंने इसे दो घंटे तक रख दिया है। देख सकते हैं आप कितने सेपरेटली हुआ है। यहाँ पे किसी में कहीं पे भी चिपका नहीं है, बहुत अच्छे से सेपरेट होके है sabudana. तो यहाँ पे मैं ऐसे हाथ से प्रेस करके दिखा रही हूँ आपको, ये अच्छे से सोक भी हो गया है। आप यहाँ पे देख सकते हो अच्छे से सोक हो गया है ये सारा sabudana. तो आपको टेंशन लेने की नहीं ज़रूरत है कि अरे इतने से पानी में कैसे ये अच्छे से भीग जाएगा। ये ज़रूर भीग जाएगा और बहुत ही अच्छे से बन जाएगा। यहाँ पे ये जो हमने मसाला रेडी किया हुआ था उसमें मैं सारा sabudana ऐड कर दूँगी। अब ये मैंने sabudana ऐड कर लिया है। अब इसमें ऐड करूँगी ब्लैक पेपर पाउडर। इसमें मैंने हाफ चम्मच से भी थोड़ा कम ब्लैक पेपर पाउडर लिया हुआ है। और ऐड करना है सॉल्ट। जो फास्ट में जो सॉल्ट ले खाते हो आप वही सॉल्ट ऐड करना है। और उसके बाद जो पीनट्स मैंने फ्राई करके लिया हुआ था उसे ऐड कर दूँगी। फिर इसे इसी तरह से मिक्स करके लेना है। आप देख सकते हो sabudana अच्छे से सेपरेट है ऑलरेडी और ये चिपकेगा भी नहीं अपने कढ़ाई में और आपको आप आसानी से इस इस तरह से बना सकते हो। इस नवरात्रि में एक दिन ज़रूर इस तरह से sabudana खिचड़ी बना के ट्राई करिएगा और आपका खिचड़ी हंड्रेड परसेंट श्योरली बोलती हूँ बहुत अच्छा बनेगा और इसी तरह सेपरेटली ही बनेगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी lemon juice. Lemon juice add करने से क्या होता है, sabudana चिपकेगा नहीं। अगर आप और भी रखोगे, अगर आपका थोड़ा भी कहीं चिपक रहा है तो वो चिपकने का चांसेस ही नहीं होगा। और फिर मैंने ऐड कर दिया है धनिया का पत्ता और फिर इसे अच्छे से मिक्स करके लेना है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स करके ले लिया है। यहाँ पे मैंने कोई भी नॉन स्टिक पैन वगैरह नहीं यूज़ किया है। घर पर जो नॉर्मल कढ़ाई में जो सब्जी बनता है उसी में मैंने बना दिया है ये sabudana खिचड़ी, फिर भी कहीं पे चिपका नहीं है। तो ये रेडी हो गया है sabudana खिचड़ी बनके।
चलिए अब इसे सर्व करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट लिया हुआ है, अब देख सकते हैं मैं इसे सर्व कर रही हूँ। ये फाइनली बन के रेडी हुआ है। कितने सेपरेट सेपरेट होके बन गया है, बहुत ही अच्छा बना हुआ है। और ये गरम-गरम खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। प्लीज़ इसे ज़रूर बनाना ट्राई करिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो के नीचे लाइक बटन को क्लिक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my videos. Please watch my other videos also.